Hello friends, this is SP Singh and welcome to Smarter EveryDay. प्यारे दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि हमारी पॉलिटी चल रही है, अ, ये क्लास सेवेंथ की, ठीक है, जिसमें ये चैप्टर नंबर थ्री है और हम कोशिश कर रहे हैं कि रोज़ दो क्लासेस आपकी करा दें जिससे कि पॉलिटी फटाफट खत्म हो जाए, फिर आगे जो हिस्ट्री ज्योग्राफी बचा है क्लास एट का उसको कवर करते हैं। ठीक है, ये चैप्टर नंबर थ्री है, इसके बाद पांच चैप्टर और बचे हैं और फिर, और फिर क्लास सेवन्थ की भी पॉलिटी खत्म हो जाएगी। आज की इस क्लास में हम राज्य शासन कैसे काम करता है इस पर बात करेंगे, विधायक कैसे बनते हैं इस पर बात करेंगे, ठीक है। और ये सब बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें, बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर, अच्छा चैप्टर है, ठीक है। जो महत्वपूर्ण चीज़ें हैं उनको समझेंगे, जो फालतू की चीज़ें हैं उनको हटा देंगे। आइए शुरू करते हैं। देखिएगा राज्य शासन कैसे काम करता है। हमने पिछले कक्षा छः की जो किताब पढ़ रहे थे उसमें हमने पढ़ा था कि शासन तीन स्तरों पर काम करता है, स्थानीय स्तर, राज्य स्तर और केंद्र स्तर पर काम करता है। और इस चैप्टर में आ, हम जानेंगे कि राज्य स्तर पर शासन कैसे काम करता है। ठीक है, इतनी बात कर ले रहे हैं, ओके। चलिए अब आगे बात करते हैं और यहाँ से देखिए विधायक कौन होता है। सबसे पहले अगर पॉइंट आता है विधायक कौन होता है, तो देखिए विधानसभा के सदस्य को विधायक यानी कि MLA, member of legislative assembly कहा जाता है। ठीक है, MLA member of legislative assembly, okay कहा जाता है। तो विधानसभा के सदस्य को विधायक कहते हैं। ठीक है, आपके यहाँ भी विधायक होंगे और आप भी जानते होंगे, अपने विधायक को जानते होंगे, तो उसका ये संक्षिप्त रूप है। एमएलए का चुनाव जनता के द्वारा किया जाता है। नोट कर लीजिए, पॉइंट को नोट कीजिए, ध्यान रखिएगा। एमएलए का चुनाव जनता के द्वारा किया जाता है, फिर वे लेजिस्लेटिव असेंबली के मेंबर यानी विधानसभा के सदस्य बन जाते हैं और फिर सरकार बनाते हैं। तो हम कह सकते हैं कि विधायक जनता का प्रतिनिधित्व करते हैं, क्योंकि भाई जनता ही उनको सरकार तक पहुंचाती है, जनता के द्वारा ही वो चुने जाते हैं। तो जनता का प्रतिनिधित्व विधायक कर रहा है यहाँ पे। ओके, आगे बढ़ेंगे तो देखिए भारत के हर राज्य में एक विधानसभा है, हर राज्य में एक विधानसभा है। हर राज्य कई निर्वाचन क्षेत्रों में बटा हुआ है। हर एक राज्य कितने निर्वाचन क्षेत्रों में बटा हुआ होता है? तो हर राज्य कई निर्वाचन क्षेत्रों में बटा हुआ होता है। जैसे यहाँ पे हिमाचल प्रदेश की अगर बात करें तो हिमाचल प्रदेश अड़सठ यानी कि अड़सठ निर्वाचन क्षेत्रों में बटा है। ठीक है, हर निर्वाचन क्षेत्र से जनता एक प्रतिनिधि चुनती है जो विधानसभा का सदस्य यानी कि विधायक बन जाता है। हर निर्वाचन क्षेत्र से एक विधायक चुना जाता है। ओके, और ये जो विधायक होते हैं वो अलग-अलग राजनीतिक दलों के होते हैं। कोई भाजपा का है, कोई सपा का है, कोई कांग्रेस का है, ठीक है, और जो लोग विधायक होते हैं वे मंत्री या मुख्यमंत्री कैसे बन जाते हैं? जिस राजनीतिक दल के विधायक आधे से अधिक निर्वाचन क्षेत्रों में जीत जाते हैं, राज्य में उस दल को बहुमत माना जाता है कि इस दल को बहुमत मिला है, बीजेपी को बहुमत मिला है या कांग्रेस को मिला है। ठीक है, जिस राजनीतिक दल के विधायक आधे से अधिक, ठीक है, जीत जाते हैं, उनका बहुमत हो जाता है। बहुमत प्राप्त करने वाले राजनीतिक दल को सत्ता पक्ष और अन्य सबको विरोधी पक्ष कहा जाता है। ओके, उदाहरण के तौर पर हिमाचल प्रदेश की विधानसभा में विधायकों के 68 निर्वाचन क्षेत्र हैं। कितने हैं? अड़सठ निर्वाचन क्षेत्र हैं। तो यहाँ पे अब जो देखिए विभिन्न राजनीतिक दलों के उम्मीदवारों ने 2017 का विधानसभा चुनाव जीता और विधायक बन गए। विधानसभा में कुल विधायकों की संख्या अड़सठ है, इसलिए बहुमत प्राप्त करने के लिए किसी भी राजनीतिक दल को चौंतीस से अधिक विधायकों की आवश्यकता होगी। अगर चौंतीस से अधिक हैं तो उनका बहुमत हो जाएगा। भारतीय जनता पार्टी के चौवालीस विधायक होने के कारण उन्हें बहुमत मिल गया और वो सत्ताधारी दल के सदस्य बन गए। ओके, अन्य सारे विधायक विरोधी दल के सदस्य बन गए, ठीक है, और अपोजिट पार्टी बन गई। इस उदाहरण में इंडियन नेशनल कांग्रेस मुख्य विरोधी दल बनी, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी के बाद सबसे अधिक विधायक उसी के थे। विरोधी पक्ष में कुछ अन्य पार्टियां भी थीं और कुछ निर्दलीय उम्मीदवार जिनका कोई दल नहीं है, किसी दल से कोई लेना देना नहीं है, जो चुनाव जीतकर आए थे। चुनाव के बाद सत्ताधारी दल के विधायक अपने नेता का चुनाव करते हैं जो मुख्यमंत्री बनता है। जो सत्ताधारी दल के विधायक होते हैं वो अपने नेता का चुनाव करते हैं जो मुख्यमंत्री बनता है। और इस उदाहरण में फिर भारतीय जनता पार्टी ने विधायकों ने श्री जयराम ठाकुर को अपना नेता चुना और वे मुख्यमंत्री बन गए। इसके बाद मुख्यमंत्री मंत्रियों का चयन करता है। प्रश्न पूछ लेगा, मंत्रियों का चयन मुख्यमंत्री करता है। और फिर चुनाव के बाद राज्य का राज्यपाल मुख्यमंत्री और अन्य मंत्रियों की नियुक्ति करता है। प्रश्न पूछता है कई बार कि मुख्यमंत्री और अन्य मंत्रियों की नियुक्ति कौन करता है? राज्यपाल करता है। मुख्यमंत्री और अन्य मंत्रियों का ये दायित्व है कि वे शासन के विभिन्न विभागों और मंत्रालयों को चलाएं। उनके अलग-अलग कार्यालय होते हैं। विधानसभा ऐसा स्थान होता है जहां सभी विधायक, चाहे वो सत्ताधारी दल के हों अथवा विरोधी दल के हों, विभिन्न विषयों पर चर्चा करने के लिए एकत्रित हो जाते हैं। ठीक है, ध्यान दीजिएगा, विधानसभा कहाँ एकत्रित होते हैं? विधानसभा में। यही वो स्थान होता है जहां सभी विधायक, चाहे वो सत्ताधारी दल के हों या विरोधी दल के हों, विभिन्न विषयों पर चर्चा करने के लिए एकत्रित होते हैं। इस तरह कुछ विधायकों की दोहरी जिम्मेदारी हो जाती है। एक तो विधायक के रूप में है ये, दूसरे मंत्री रूप में है। तो विधायक के तौर पर भी काम कर रहे हैं अपने निर्वाचन क्षेत्र में और दूसरा मंत्री के रूप में भी वो काम कर रहे हैं, तो इन पर दोहरी जिम्मेदारी हो जाती है। आगे समझेंगे। देखिए, राज्य का प्रमुख राज्यपाल कहलाता है। राज्य का प्रमुख कौन होता है? राज्यपाल। उसकी नियुक्ति केंद्र सरकार के द्वारा की जाती है। राज्यपाल की नियुक्ति किसके माध्यम से होती है? केंद्र सरकार के द्वारा होती है। ये सुनिश्चित करने के लिए कि राज्य सरकार संविधान के नियमों एवं अधिनियमों के अनुसार अपना कामकाज चलाए, इसलिए राज्यपाल की नियुक्ति की जाती है। ठीक है, कई बार सत्ताधारी दल किसी एक पार्टी का न होकर कई पार्टियों से मिलकर के बनता है, इसे गठबंधन सरकार कहते हैं, जिसमें वो अपना बहुमत नहीं ले पाते, कई पार्टियां मिलकर के एक जुट करते हैं तो उसे गठबंधन कहते हैं। ठीक है, इतनी बात क्लियर हो गई, वेरी गुड। अब आगे यहाँ पे विधानसभा में एक बहस हो रही है, उस पर बात की गई है। विधानसभा की बहस में विधायक अपनी राय व्यक्त कर सकते हैं, संबंधित विषय पर प्रश्न पूछ सकते हैं या फिर सुझाव दे सकते हैं कि सरकार को इस संबंध में क्या करना चाहिए, इस पर अपने सुझाव भी दे सकते हैं। ओके, सदस्य इस विषय पर जो भी प्रतिक्रिया व्यक्त करना चाहें कर सकते हैं। इसके बाद मंत्री प्रश्नों के उत्तर देते हैं और सदन को आश्वस्त करते हैं कि जरूरी कदम उठाए जा रहे हैं। ओके, मुख्यमंत्री और अन्य मंत्रियों को निर्णय लेने होते हैं कि क्या करना है क्या नहीं करना है और सरकार चलानी होती है। हम अक्सर उन निर्णयों के बारे में सुनते हैं या समाचार चैनलों अथवा समाचार पत्रों में उन्हें देखते और पढ़ते हैं। हालांकि जो भी निर्णय लिए जाते हैं उन्हें विधानसभा के सदस्यों के द्वारा अनुमोदित किया जाना होता है। जो भी निर्णय लिए जाते हैं उन्हें विधानसभा के सदस्यों के द्वारा अनुमोदित किया जाता किया जाना होता है। लोकतंत्र में विधानसभा सदस्य मंत्रियों व मुख्यमंत्री से प्रश्न पूछ सकते हैं। लोकतंत्र में विधानसभा सदस्य जो हैं वो मंत्री से, मुख्यमंत्री से प्रश्न पूछ सकते हैं, किसी महत्वपूर्ण विषय पर बहस कर सकते हैं, निर्णय ले सकते हैं कि धन कहाँ खर्च किया जाना चाहिए, ये सारी चीज़ें। ठीक है, इस पॉइंट पर बहस हो सकती है। इस तरह मुख्य अधिकार उन्हीं को होता है। अब देखिए यहाँ पे विधायक कुछ मिलकर के वो बहस कर रहे हैं, एक विधायक, दो, तीन, चार, पाँच, छः सब विधायक लगे हुए हैं, अपनी अपनी बात रख रहे हैं, अपना अपना सुझाव दे रहे हैं। तो देखिए विधायक सामूहिक रूप से सरकार के काम के लिए उत्तरदायी होते हैं। ठीक है, सरकार शब्द जो है इसका मतलब है शासन के विभिन्न विभागों और मंत्रियों से होता है। ये सभी मिलकर के सरकार बनाते हैं जो उनके प्रभारी हैं। इन सब का सामूहिक प्रमुख मुख्यमंत्री होता है।
सही मायने में तो यही सरकार का कार्यकारी हिस्सा यानी कि कार्यपालिका कहलाता है। दूसरी तरफ सारे विधायक जो विधानसभा में एकत्र होते हैं विधायिका कहलाते हैं। ध्यान दीजिएगा, जो विधानसभा में एकत्र होते हैं विधायिका कहलाते हैं। विधायिका के रूप में वे सरकार के कार्यकारी हिस्से को काम करने का अधिकार देते हैं और फिर उसके काम की जांच भी करते हैं, जैसा कि आपने शुरुआत में पढ़ा। कार्यपालिका का प्रमुख या मुख्यमंत्री बनाया जाता है। ओके, आगे बढ़ेंगे, शासन की कार्यपालिका कार्यप्रणाली पर बात करेंगे। देखिएगा, केवल विधानसभा में ही सरकार के काम के बारे में टीका टिप्पणी और सरकार से कार्रवाई करने की मांग नहीं की जाती है। हम अक्सर देखते हैं नियमित रूप से अखबार हो गए, टीवी चैनल हो गए, बाकी संगठन को सरकार के बारे में बातें करते हैं, हम देखते हैं। लोकतंत्र में अनेक माध्यमों के द्वारा लोग अपने विचार व्यक्त करते हैं और कार्रवाई भी करते हैं। ठीक है, आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पे फिर नेक्स्ट पॉइंट हमको यहाँ से मिलता है। देखिए, वे लोग जो सत्ता में हैं, जैसे मुख्यमंत्री और स्वास्थ्य मंत्री, उन्हें समस्याओं पर कार्रवाई करनी होती है। समस्याओं पर कार्रवाई कौन करते हैं? जो सत्ता में हैं। वे ये कार्य विभिन्न विभागों के द्वारा करवाते हैं, क्योंकि अलग-अलग विभाग होते हैं भाई। जल विभाग अलग है, बिजली विभाग अलग है, है ना, शिक्षा विभाग अलग है, खेल विभाग अलग है, सारे विभाग अलग-अलग होते हैं। जिस विभाग से रिलेटेड प्रॉब्लम है उस विभाग के मंत्रीगण उस पर काम करते हैं, जैसे लोक निर्माण विभाग, कृषि विभाग, स्वास्थ्य विभाग, शिक्षा विभाग। ठीक है, उन्हें विधानसभा में जो उठाए गए प्रश्न हैं उनका उत्तर भी देना होता है और प्रश्न करने वाले लोगों को आश्वस्त करना होता है कि इसके लिए हम कदम उठा रहे हैं, हमारी सरकार ये ये काम कर रही है। इसके साथ ही साथ समाचार पत्रों और अन्य माध्यमों में भी इन विषयों पर चर्चा होती है, जिसका उत्तर सरकार को देना होता है, जैसे प्रेस वार्ता हो गई। सरकार सफाई और स्वास्थ्य सेवाओं के लिए नए कानून बनाने का भी निर्णय ले सकती है और फिर उदाहरण के लिए जैसे वो कानून बना करके हर नगर निगम के लिए ये अनिवार्य कर सकती है कि शहरी क्षेत्रों में पर्याप्त शौचालयों की व्यवस्था होनी चाहिए। ये भी सुनिश्चित किया जा सकता है कि हर ग्राम में एक स्वास्थ्यकर्मी की नियुक्ति होनी चाहिए। किसी विषय पर कानून बनाने का ये काम प्रत्येक राज्य की विधानसभा के द्वारा किया जाता है। इसके बाद विभिन्न शासकीय विभाग इन कानूनों का क्रियान्वयन करते हैं, इन कानूनों को व्यवहार में लाते हैं, यानी कि उस पर काम करते हैं। पूरे देश के लिए कानून संसद में बनाए जाते हैं। कानून कहाँ बनते हैं? कानून संसद में बनाए जाते हैं।
संसद के बारे में हम क्लास एट की जब पढ़ेंगे पॉलिटी उसमें पढ़ेंगे। लोकतंत्र में विधायक एमएलए के रूप में जनता अपने प्रतिनिधि चुनती है और इस तरह शासन मुख्यतः जनता का ही होता है। शासन किसका होता है? जनता का, क्योंकि जनता ने अपने व्यक्ति को चुन करके भेजा है। फिर सत्ता पक्ष के सदस्य सरकार बनाते हैं और कुछ सदस्यों को मंत्री बनाया जाता है। ये मंत्री सरकार के विभिन्न विभागों के प्रभारी होते हैं, ठीक है, और इन विभागों के द्वारा जो भी काम किया जाता है उसे विधायिका के द्वारा अनुमोदित या फिर एक्सेप्ट करवाया जाता है, ठीक है। इतनी बात क्लियर हो गई, ओके। बस इतना सा पॉइंट था। यहाँ पे कुछ पॉइंट्स हैं, इन शब्दों को आप समझ लीजिए। आपसे पूछ लेगा निर्वाचन क्षेत्र क्या होता है। निर्वाचन क्षेत्र, इसका तात्पर्य एक निश्चित क्षेत्र से होता है जहां रहने वाले सब मतदाता अपना प्रतिनिधि चुनते हैं। आपसे प्रश्न पूछ लेगा कि जहां से विधायक चुने जाते हैं उस क्षेत्र को क्या कहते हैं? निर्वाचन क्षेत्र कहते हैं। यह कोई पंचायत का वार्ड या वो क्षेत्र हो सकता है जो विधानसभा सदस्य चुनता है। बहुमत, इसका मतलब ऐसी स्थिति से है जब किसी समूह के आधे से अधिक संख्या में लोग किसी निर्णय या विचार से सहमत हों, इसे साधारण बहुमत भी कहा जा सकता है। विरोधी पक्ष क्या होता है? इसका तात्पर्य उन चुने हुए प्रतिनिधियों से है जो सत्ता पक्ष के सदस्य नहीं हैं और जिनकी भूमिका सरकारी निर्णयों और कार्यों पर प्रश्न उठाने और विधानसभा में विचार के लिए नए मुद्दे उठाने की होती है। प्रेस वार्ता क्या है? मीडिया से संबंधित पत्रकारों का ऐसा समूह जिसे किसी विषय पर अपना पक्ष बताने और उस पर प्रश्न पूछने के लिए आमंत्रित किया गया हो, उनसे अपेक्षा की जाती है कि वे मीडिया के माध्यम से इसके बारे में बड़े जनसमूह को बताएंगे, ठीक है। तो ये होती है प्रेस वार्ता। तो इस तरीके से हमने विधायक कैसे बनते हैं, कैसे काम करते हैं, इस पॉइंट को हमने अच्छे से समझ लिया, ठीक है। यहाँ से जो प्रश्न पूछे जाएंगे डेफिनेटली आप उसको हल कर पाएंगे। प्रश्न पूछा गया है एक क्षेत्र जहां वोटर अपना विधायक चुनते हैं उसे क्या कहते हैं? नगर निगम, निगम पार्षद, निर्वाचन क्षेत्र या जिला परिषद। तो वो क्षेत्र जहां वोटर अपना विधायक चुनते हैं उसे निर्वाचन क्षेत्र कहते हैं। डियर फ्रेंड, क्या कहते हैं? निर्वाचन क्षेत्र कहते हैं। अगला प्रश्न कहता है मुख्यमंत्री और अन्य मंत्रियों को कौन नियुक्त करता है? जाहिर सी बात है मुख्यमंत्री और अन्य मंत्रियों को राज्यपाल नियुक्त करता है। कौन नियुक्त करता है? राज्यपाल। प्रश्न कहता है वह स्थान जहां सभी विधायक, चाहे वे सत्ताधारी दल के हों अथवा विरोधी दल के हों, विभिन्न विषयों पर चर्चा करने के लिए एकत्रित होते हैं उसे क्या कहते हैं? उसे विधानसभा कहते हैं, ठीक है। अभी हमने पीछे पढ़ा था, देखिए यहाँ पे हमने आपको पॉइंट समझाया था, ये रहा विधानसभा। यही वो स्थान होता है जहाँ सभी विधायक, चाहे वो सत्ताधारी दल के हों अथवा विरोधी दल के हों, विभिन्न विषयों पर चर्चा करने के लिए एकत्रित होते हैं, विधानसभा।
तो इसमें हमारा जो विधानसभा है वह राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न हम लेते हैं। अगला प्रश्न देखिएगा, कहता है कि राज्यपाल की नियुक्ति केंद्र सरकार के द्वारा की जाती है। बिल्कुल डेफिनेटली राज्य सरकार संविधान के नियमों और अधिनियमों के अनुसार अपना कामकाज चलाए, इस वजह से राज्यपाल की नियुक्ति केंद्र सरकार के द्वारा की जाती है। यहाँ पे ए और आर दोनों सही हैं। जो ए है, ए की आर सही व्याख्या कर रहा है, क्योंकि ए को आर एक्सप्लेन कर रहा है। भाई ए एक्सप्लेन कब करता है? जब हम किसी से कारण पूछते हैं कि इसके पीछे कारण क्या है, राज्यपाल की नियुक्ति क्यों की जाती है, what is the reason behind this, तो आप कारण बताएंगे कि हाँ राज्य सरकार संविधान के नियम के अनुसार काम करे, उल्लंघन ना करे, संविधान को ध्यान में रखते हुए काम करे, ठीक है, तो अपना कामकाज चलाएं, इस वजह से राज्यपाल की नियुक्ति की जाती है। तो आपने कारण बता दिया, यानी कि आपने एक्सप्लेन कर दिया उसको, तो ये एक ही आर सही व्याख्या हो गई, तो इसलिए ए राइट हो जाएगा यहाँ पे। तो डिफरेंट ये हमारा छोटा सा चैप्टर था, बहुत प्यारा चैप्टर था, अच्छा चैप्टर था। और नोट्स अगर आपने अभी तक नहीं लिए हैं तो इस नंबर पर मैं 9628182649 इस नंबर पे व्हाट्सअप मैसेज करके नोट्स की इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं, ठीक है। नोट्स की खासियत ये है कि आपको चैप्टर के साथ में PYQ भी मिल जाते हैं, जिससे आप अपना बेहतर कर सकते हैं। Thank you so much.